Our YouTube channel SANRA Advance Education. Today we are going to study of Mathematics class 4th Chapter 2. Chapter 2 हमारा है Roman Numbers. तो Roman Numbers होते क्या हैं और किस तरह से हम अपने जो हिंदू अरेबिक Numbers हैं, यानी कि नॉर्मल Numbers होते हैं हमारे, उन Numbers को हम किस तरह से Roman Numbers में लिखते हैं या फिर Roman Numbers को किस तरह से हम अपने हिंदू अरेबिक Numbers में लिखेंगे। तो आइए देखते हैं Roman numerals या Roman Numbers कहें हम। To show numbers the Roman numeral system uses letters as symbols, यानी कि यहाँ पर हमारे कुछ इंग्लिश के जो लेटर्स हैं उन्हें हम सिंबल के रूप में यूज करते हैं। And this system of numeration contains seven symbols, और ये जो हमारा न्यूमरेशन सिस्टम है इसमें सेवन सिंबल्स होते हैं। Number one is I, V, X, L, C, D और एम। यहाँ पर हमें सिंबल्स दिए गए हैं, Roman symbols I, V, X, L, C, D, M. और हिंदू अरेबिक जो न्यूमरल, न्यूमरल्स होते हैं हमारे, ये जो Numbers होते हैं जैसे कि सिंपल 1 2 3 4 ई टी सी, तो यहाँ पर हमें जो आई है डिनोट करता है 1 को, we denote करता है 5 को, एक्स डिनोट करता है 10 को, L denotes to 50, C 100, D four 500 and M four 1000। यानी कि जो हमारे हिंदू अरेबिक न्यूमरल्स हैं, Numbers हैं, उनको हम इस तरह से इन सिंबल्स में कन्वर्ट करेंगे कि आई का मतलब 1 होता है, वी का मतलब 5, एक्स का मतलब है 10, एल का मतलब हो गया 50, सी 100, यानी कि जहां भी 100 होगा उसको हम सी लिख सकते हैं या फिर सी को हम 100 लिख सकते हैं। ऐसी डी 500, एम 1000, राइट। तो इन्हीं के थ्रू हम हिंदू अरेबिक न्यूमरल्स को लिखेंगे Roman सिस्टम में, Roman Numbers में, और Roman number को हम हिंदू अरेबिक Numbers में लिख सकते हैं। यहाँ पर हमें ध्यान देना है, एक साइड हमें Roman Numbers दिए गए हैं, दूसरी साइड हिंदू अरेबिक Numbers, ऐसे फिर Roman numbers and then Hindu Arabic numbers. तो आइए देखते हैं, आई जो हमारा Roman number है इसका मतलब 1 होता है। 2 को हम कैसे लिखेंगे, डबल आई लिखेंगे हम 2 के लिए। 3 बार अगर हम आई बराबर से लिख दें तो इसका मतलब क्या होगा, 3, यानी कि 3 को हम इस तरह से लिखते हैं। 4 लिखने के लिए हम, क्योंकि हमारा जो 5 है, v का मतलब 5 होता है, और v से पहले अगर हम छोटा जो सिंबल है, लेसर वैल्यू वाला जो सिंबल है हमारा i, इसको हम अगर ग्रेटर वैल्यू वाले सिंबल के ठीक लेफ्ट साइड में रख देते हैं तो इसका मतलब क्या होता है, इस वैल्यू को माइनस कर देते हैं, यानी कि v की वैल्यू 5 है और लेफ्ट साइड में जो इसका हमने i यानी कि इससे लेसर वैल्यू वाला जो सिंबल रखा i, इसको हम माइनस कर देंगे तो v में से यानी कि 5 में से एक गया तो 4 बचेगा, 4 इसकी वैल्यू होगी। 5 को लिखने के लिए v लिखेंगे और यहाँ पर देखिए 6 को लिखने के लिए हमने क्या किया, लेफ्ट साइड में अगर कोई लेसर वैल्यू वाला सिंबल लिखा हुआ है तो हम उसे माइनस कर देते हैं, लेकिन अगर वही लेसर वैल्यू जो वैल्यू है, लेसर वाला जो सिंबल है हमारा कम वैल्यू वाला, जैसे आई है कम वैल्यू का, वी है आई से ज़्यादा की वैल्यू का, तो हमने इसे राइट साइड में अगर हम लिखेंगे तो राइट साइड वाले लेसर वैल्यू रखने वाले सिंबल को जिसे हम राइट साइड में लिख रहे हैं उसको हम प्लस कर देते हैं, हमेशा ध्यान रखें आप। तो वी का मतलब कितना है 5, और राइट साइड में हमने आई लिखा, इसका मतलब वी में आई प्लस हो गया, तो वी 5 और 1 इक्वल टू 6, तो यहाँ पर 6 वैल्यू है। ऐसे हमारा 7 हम इसको लिखेंगे, वी के राइट साइड में दो बार आई लिख दिया, 8 हमें लिखना है तो वी के आगे 3 टाइम्स हमने 8 लिख दिया। ऐसी 9 को हमें लिखना है तो हमारा जो एक्स की वैल्यू हमने देखी थी, एक्स की वैल्यू हमारी 10 होती है, चार्ट में मैंने आपको दिखाया था अभी। तो हमने क्या किया, एक्स की वैल्यू 10 है लेकिन जो आई है वो उसका लेफ्ट साइड में लिखा हुआ है, तो एक उसमें से माइनस कर देंगे तो 9 हो जाएगा। ऐसी एक्स हमारा 10 है, 11 हमने लिखा, एक्स आई लिखा, राइट साइड में आई लगाया है देखिए आप। ऐसी 12 को हमने लिखा, राइट साइड में 2 टाइम्स I लगाया है। 13 हमें लिखना है तो हम इस तरह से लिखेंगे। 14 लिखना है तो हमने एक्स का मतलब 10 है और आई वी का मतलब हमारा 4 होता है, जैसे हमने अभी स्टडी किया था, तो हम इस तरह से इसको लिखेंगे। ऐसे 15 को एक्स we, 16 को एक्स वी आई, 17 को एक्स वी डबल आई हमने लिखा, 18 के लिए X V triple I, 19 लिखना है तो हमने 9 के बारे में स्टडी किया है, 9 को लिखने के लिए आई एक्स लिखते हैं हम, तो एक्स का मतलब 10 और plus I x means 9, <clears throat> तो यहाँ पर हमारा 19 हो गया। 20 लिखना है तो डबल एक्स हो गया। बढ़ते हैं आगे की तरफ, 30 हमें लिखना है तो 30 लिखने के लिए हमने 3 बार एक्स एक्स लिखे हैं, 1 2 3, तो ये इसका मतलब 10 प्लस 10 प्लस 10 इक्वल टू 30। 40 लिखना है तो हमारा जो एल की वैल्यू होती है, हमने स्टडी किया था, एल की वैल्यू हमारा 50 था, जैसे इस चार्ट में हमने देखा था, सभी की वैल्यूज अलग अलग हैं। एल की वैल्यू 50 है और एक्स की वैल्यू 10 होती है, तो 10 को यानी कि हमने लेसर वैल्यू जो हमारी एक्स है, ग्रेटर वैल्यू कौन सी है हमारी एल जो सिंबल है हमारा, तो लेसर वैल्यू को यानी कि कम वाली वैल्यू को हमने लेफ्ट साइड में रखा हुआ है। तो मैंने पहले ही बताया था, जिस अगर आप लेसर वैल्यू को लेफ्ट साइड में रखेंगे तो इसका मतलब माइनस कर देते हैं बड़ी वाली वैल्यू से। तो 50 में से हमने 10 यानी कि एक्स माइनस किया तो 40 बच गया, हमने 40 यहाँ पर लिख देते हैं। 50 के लिए एल होता है, 60 लिखना है तो एल और एक्स, अब यहाँ पर देखिए उधर हमने लिखा था लेफ्ट साइड में लेसर वैल्यू को, लेकिन यहाँ पर जो लेसर वैल्यू है वो राइट साइड में लिखी गई है, इसलिए इसमें प्लस हो जाएगा 10, एल 50 और प्लस 10 इक्वल टू 60। ऐसी 70 हमें लिखना है तो L plus X plus X मतलब 70, राइट। तो ऐसे ही हमें 80 लिखना है तो एल एक्स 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 तीन बार एक्स है यानी कि 30 और प्लस 50 इक्वल टू 80। Now 90 हमें लिखना है तो सी की जो वैल्यू होती है हमारी, सी मीन्स 100 होता है और एक्स मीन्स 10 होता है। अब यहाँ पर जो लेसर वैल्यू एक्स है वो ग्रेटर वैल्यू सी के ठीक लेफ्ट साइड में रखी गई है, इसलिए सी मीन्स 100 में से माइनस हम करेंगे 10 को तो आ जाएगा हमारा 90।
सी की जो वैल्यू है हंड्रेड होती है, डी की वैल्यू फाइव हंड्रेड होती है और एम की वैल्यू थाउजेंड होती है। इस तरह से हम कैलकुलेट करते हुए आगे चलेंगे और अपने Numbers को लिखना शुरू करेंगे Roman Numbers में, और या फिर हिंदू अरेबिक Numbers को Roman Numbers में हम लिखेंगे या फिर Roman Numbers को हिंदू अरेबिक Numbers में हम कन्वर्ट कर सकते हैं। Very easy.